गुड मॉर्निंग और बताइए कैसे हैं आप सब उम्मीद करते हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे आज कई दिन बाद वीडियो बना रही हूं क्योंकि मैं बीजी हो गई थी साधी में लेकिन आज फिर से मैं आ गई हूं अपने गार्डन में और देखती हूं कौन-कौन स वके मैं तो की बारे में तो रभेरा प्लांट वैसे तो यह पूरा साल चलने वाला प्लांट होता है लेकिन अभी सर्दियों में यह अच्छे से अच्छे सरवरिंग करता है पहू सुंदрашंदर फ्लावरर इस पे राते हैं आई नवंबर से यह इस ने हकर देता है और फरवरी तक ये अच्छे से फ्लावरिंग करता रहता है अगर आप इसमें थोड़ी सी केयर करने के बाद बहुत अच्छे से आप इसमें फ्लावरिंग ले सकते हैं फरवरी मार्श तक और पूरे साल आपके साथ ये प्लांट रह सकता है तो friends, आज इस प्लांट के बारे में बात करते हैं सबसे पहले सनलाइट की बात करते हैं इसे सनलाइट कैसी चाहिए होती है तो सनलाइट में आप इसे ऐसी रखिए जहां पर इसे दोफैर तक अच्छी सनलाइट मिले सुछ की दो तीन घंटे तक इसको अच्छी सनलाइट मिले ऐसी जगा पर आप इस प्लांट को रख दीजे उसके बाद उससे मतलब पूरा दिन की धूप में मत रखे इसे क्योंकि पूरा दिन की धूप में रखने से क्या होता है इसकी लीव्स जो होती है यह हार्ड हार्ड सी होती है जैसे बहुत से हमारे प्लांट की लीव्स सोफ्ट होती है इसकी लीव्स हार्ड होती है तो अगर पूरा दिन की धूप में हम इसे रख देंगे तो इसकी लीव्स जलने लग जाती है तो आप इस प्लांट को ऐसी जगा पर रखिए जहां पर इसे दोपहर तक की अच्छी सनलाइट मिले उस पूरा दिन की धूप में आप इसे मत रखी तो सुबह सुबह की सनलाइट इसको मिलेगी तो ये अच्छे से फ्लावरिंग करेगा इसका फूल बहुत पसंद है मुझे ये कितना बड़ा और कितना सुन्दर फ्लावर है और अभी ये पूरा उपन भी नहीं हो रखा है इसके कलर बहुत सारे मिल जाते हैं इस प्लांट के मेरे पास ये हाइब्रेड वाला जर्बेरा प्लांट है बहुत सारे color मिल जाते हैं इसके different different color आप जो अपनी मर्जी से अपनी पसंद से कोई भी color नरसरी से लेके आ सकते हैं तो पानी की बात कर लेते हैं इस plant पर इस प्रे करके बिल्कुल भी पानी नहीं डालना है आपको क्योंकि इस plant में fungus लगने के chance रहते हैं इसलिए आपको इस plant में spray करके इसके फूल पे और पत्यों पे इस प्रे करके बिल्कुल भी इसमें पानी नहीं डालना है इसमें सिर्फ आपको side में से थोड़ा थोड़ा पानी यहां से डालना है और वो भी आपको रोज इसमें पानी नहीं डालना है सिर्फ अभी जैसे की सर्दिया है तो हमारा दो दिन पानी अच्छे से चल जाता है तो आपने जैसे आज पानी डाल दिया उसके बाद आपको अच्छे से सोईल ऐसे देखी चैक करनी है अगर आपकी soil बिल्कुल dry है तो आपको पानी डालना है नहीं तो आपको avoid थोड़ा avoid करना है पानी डालना इसलिए आप उसमें पानी मत डालिए अगर ज्यादा पानी आप इस प्लांट में डालेंगे तो इसमें fungus लग जाएगी इसलिए दो दिन छोड़के हमेशा इस प्लांट में तब पानी डालिए अगर गर्मिया है तो फिर तो आपको रोजी पानी डालना है गर्मियों में ये flowering तो करता नहीं है लेकिन हमारे पास रुख जता है ये plant आप पिछले साल वाला प्लांट भी अभी उस में फ्लावरिंग नहीं हुई है. तो फ्रेंड्स अभी बात कर लेते हैं इसकी सोईल के से प्लांट आप को लगाई धा तब में पास पुराणा कच्रा था मतलब किचन का सोरी जो हमारा किचनवे वही मेरे पास था, तो वह मेने इसमें नीचे डाल के तब इस प्लांट को लगाया था। उससे जैसे ही हमारे प्लांट की जड़े कच्रे तक पहुंचती हैं, तो वैसे ही प्लांट को हमारे एनरजी मिलती है वहोच जदा और plant भी अच्छा healthy भी होगा और वो जो हम कच्रा डालते हैं वो खुद से ही उसका खाद बढ़ना सुरू हो जाता है तो इसलिए आप इस plant को ऐसे भी लगा सकते हैं नीचे अपना kitchen waste डालके उसके उपर आप soil डाल दीजिए तो ऐसे भी आप इसके लिए soil तयार कर सकते हैं इसके अलावा अगर आपके पास नहीं है तो आपको एक 40% आपको इसके लिए soil लेनी है और 40% आपको उसमें 40% आपको उसमें sand mix करना है उसके बाद आपको इसमें 20% vermicompost add कीजिए गोबर की खाद भी ले सकते हैं वर्मी कंपोस्ट की जगा तो आप इसमें वर्मी कंपोस्ट add कीजिए उससे आपकी प्लांट की soil तयार हो जाएगी और आप उस प्लांट को लगा दीजिए तो सबसे पहले आपको drainage hole चेक करना है अपने port का तब soil डालते हैं तो आपको drainage hole तयार देखना है उसका आपके port का drainage hole अच्छा है या नहीं अगर drainage hole अच्छा नहीं होगा तो एक्स्ट्रा पानी नहीं निकल पाएगा इसलिए आप अपने port में ये चेक कीजिए कि आपके port का drainage hole अच्छा है या नहीं अगर अच्छा होगा तो उसके उपर आप एक ठीकरी रखके तो उसमें soil डालके फिर अपने इस plant को लगा दीजिए बहुत अच्छी आपके plant की growth होगी और अच्छे से flowering आपको करेगा तो फ्रैंट्स इसका फूल होता है ये देखे इस तरीके से stem निकलता है इसके फूल का ये वाला तो ऐसे stem निकलके तब इसका फूल बनता है ये ये फूल इतना अच्छा होता है आपने देखा भी होगा कई जगा पर decorate के लिए बहुत ज़्यादा यूज होता है अगर आप इसे यहां से निकाल के पानी में रख देंगे कहीं पर भी decorate के लिए तो वहां पर भी ये बहुत अच्छे से कई दिन तक टिक जाता है ये flower ऐसा होता है जल्दी से खराब नहीं होता है कम से कम 8 से 10 दिन तक ये फूल ये वाला flower देखे आप इसका इसे कम से कम मेरे ख्याल से 7 से 8 दिन हो गए है और अभी तक देखे ये ऐसा का ऐसा ही है इसमें ये दो फूल इसके निकले हुए है ये भी पुरा उपर नहीं हुआ है तो अगर आप यहां से इसे निकाल के पानी में भी रख दोगे तो वहां पर भी ये बहुत अच्छे से फ्लावरिंग ये फूल बिल्कुल भी ड्राइ नहीं होगा और डेकुरेट के लिए 7 से 8 दिन ऐसे ही आपके पास रखा रहेगा तो फ्रेंट्स अभी बात कर लेते हैं फंगस की जैसे ही इस प्लांट पर फंगस लगता है उसके लिए आपको क्या करना है तो फंगस के लिए आपको इस प्लांट में यूज करना है नीमोईल तो नीमोईल आपको कैसे तयार करना है आपको देखना है आपके पास प्लांट कितने हैं तो आधा लिटर पानी में वन स्पून आपको नीमोयल डालना है और उससे आधा स्पून आपको उसमें सैमपू या कोई डिटोल वगरा हैंड वोश वगरा कुछ भी आपके पास हो उसमें एड कीजिए हलके गुन-गुने पानी में और वो आपको इस पर इस्प्रे करना है उससे आपका प्लांट बहुत अच्छा रहेगा और फंगस से भी बचा रहेगा नीमोहिल से तुम ये मैंने प्लांट ये लगाया था तो आप ऐसे कट कर दीजे इससे क्या होगा अगर हमारे इस पर लेवस पर कोई फंगस वगरा है तो वह यहीं के यहीं इसके साथ हट जाएगा ऐसे और नई लेवस इसमें बहुत सारा बहुत सारे बनती रहती हैं देखिए आप जिस तर ये ये मैंने इसकी सभी लेवस हटा द यहां से देखिए इसके फ्लावर भी यहीं से निकलते हैं और पत्तिया भी तो इसका फ्लावर यह बहुत प्यारा लगता है ऐसे स्टैंप पर तो फंगस के लिए तो हमें इसमें नीम ओली स्प्रे करना है अभी मैं इसमें जो फर्टिलाइजर डालने वाली हूं वह आपक के पास कोई सा भी फर्टिलाइजर हो आप डाल सकते हैं लिक्विड बनाकर लिक्विड से बहुत जल्दी जल्दी वर्क करता है लिक्विड लिक्विड मैंने अभी इन में डाला था नी 15 दिन पहले मैंने इसमें डाला था सरसोखल सरसोखल का लिक्विड बनाकर मैंने फूल वाले प्लांट में डाला था और अभी में देखि लिक्विड नहीं बनाऊंगी लेकिन ये कुछ दाने मेरे पास है ये डिय पी और एन DAP के कुछ दाने हैं और NP के कुछ दाने हैं तो इन दोनों को हमें क्या करना है ऐसे देखी यहां से इन प्लांट्स में ज़्यादा गुड़ाई तो हमें करनी नहीं होती है क्योंकि यह पूरे पोट में ही भरते हैं तो ऐसे साइड साइड में से थोड़ी सोईल हम हटा लेंगे इस तरीके से और यहां पर देखिए ऐसे कुछ दाने आपको सिर्फ थोड़े दाने हमें लेकर ऐसे चारो साइड में सोईल हटा कर डाल देने हैं देखिए ऐसे इस तरीके से और इसके उपर फिर से हम सोईल डाल देंगे इससे हमारे प्लांट में ये धीरे धीरे जैसे ही हम पानी डालते हैं तो धीरे धीरे घुलते रहेंगे और हमारे प्लांट को एनर्ची मिलती रहेंगी तो इसी तरीके से इस प्लांट में भी हम ये खाद डाल देंगे तो इस प्लांट की सोईल आपको सोफ्ट तो रखनी है सोफ्ट सोईल बनती है रेत मिलाकर रेत जब हम अपनी सोईल में मिला देते हैं तो उससे सोईल जमती नहीं है तो इस प्लांट ऐसे होते हैं कि इने कम टाइम में ज़्यादा फूल देने होते हैं तो इनके लिए जितनी सोफ्ट सोईल आप रखेंगे उतनी ज़्यादा अच्छी यह फ्लावरिंग करेंगे soft soil में जड़े अच्छे से फैल जाती है लेकिन तब हम इनके लिए अगर hard soil लेंगे तो उसमें जड़े इनकी अच्छे से फैल नहीं पाएंगी इसलिए friends आप तब भी अपने plants की soil तयार करें उसमें थोड़ा rate जरूर mix करें क्योंकि rate soil को जमने नहीं देता है और क्योंकि हम plant अपने पोट में लगाते हैं तो पोट में जमने भी नहीं चाहिए अगर soil जम जाएगी तो उससे जड़े फैल नहीं पाएंगी और हमारा plant अच्छे से energy भी नहीं दे पाएगा flowering भी नहीं दे पाएगा और healthy हमारे हमें plant चाहिए तो थोड़ी उनकी care करनी होती है तो friends अभी मैं दिखाती हूँ आपको गेंदे के कितने प्यारे प्यारे flowers आए हुए है जरबेरा plant की तो बात हो गई है आपको अगर ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक ज़रूर करें ये देखें गेंदे के फ्लावर वाओ इतने सुन्दर सुन्दर आए हुए है अभी मैं एक दो दिन में ही मेरी गोल्ड पर भी वीडियो बनाऊंगी आप देखना जरूर तो आज की इस वीडियो में इतना ही friends बाई बाई